दोस्तो नमस्कार मैं मुहन्त हवाईत एम्टेक चेनल में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूँ आपका बिजनेस छोटा हो या बड़ा हो या फिर आप कोई भी काम या नौकरी करते हैं तो एटिट्यूट के बारे में भारत के सबसे मसहूर हाज सिकवी सुरेंद्र सर्मा जी की ये बातें जरध्यान से सुनिए फिर मैं आपसे एक सवाल करूँगा और आप अपने अनुभाव के आधार पर अपना जवाब नीचे कमेंट बाक्स में जरूर दीजेगा तो आईए जानते हैं एटिट्यूट पर सुरेंद्र सर्मा जी के विचार जिस काम को आप करते हो जिस काम से आपका घर चलता है जिस काम से आपका पेट पलता है जब तक आप उस काम को इज़द देते रहोगे तब तक मुनाभा होता रहेगा जिस दिन आप अपने काम पर बैट कर कहने लग जाओगे आज कल इस काम में कुछ नहीं रखा उसी दिन से उसमें घाटा होना सुरू होता चला जाएगा जिस नौकरी को आप करते हो कम तन्खा की भी नौकरी और कहोगे बढ़िया नौकरी कर रहा हूँ तो कम तन्खा में भी जिन्दगी भर आपकी बरकत हो सकती है इसके ठीक विप्रित लाखो रुपे महने की नौकरी को कोशते रहोगे तो कभी भी जिन्दगी में बरकत नहीं हो सकती काम पर जब भी जाओ तो ऐसे जाओ जैसे मंदिर में जाते हो क्योंकि मंदिर में भगवान से कुछ मांगने ही तो जाते हो पर आपका काम आपको वो सब देता है जो आप भगवान से मांगने जाते हो सर्मा जी आपकी सभी बातें अच्छी है ऐसी भावना रखकर कारे करना सकरात्मक दिश्टी कोण को बढ़ावा देता है आत्म निर्भरता पर जोड़ देता है संतुष्टी पर जोड़ देता है इसके ठीक वीप्रित नकरात्मक सोच काम को प्रभावित करती है या नुकसान भी पहुँचा सकती है लेकिन वास्तुविक जीवन में हर कोई अपने काम से संतुष्ट नहीं होता है और कई बार लोगों को आर्थिक दबाव के कारण ऐसे काम करने पड़ते हैं जो उन्हें पसंद नहीं होते पर एक बात मुझे भी समझ नहीं आया कि कम तनखा की नौकरी को बढ़िया नौकरी कहकर आदमी कैसे तरक्की कर सकता है अगर किसी ब्यक्ती की कमाई 20,000 रूपए है और उसके परिवार में बच्चों की पढ़ाई या मेडिकल के खर्चे बढ़कर 15,000 से 25,000 तक पहुँच जाए तो ब्यक्ती संतुष्ट रखकर तरक्की कैसे कर सकता है या फिर जो लोग अपना मंथली गोल सेट करते हैं और टार्गेट तक नहीं पहुँच पाते इसका मतलब क्या यही होना चाहिए कि किसी ने 5,000,000 का गोल सेट किया लेकिन महिने में 1,000,000 की सेल तक ही पाया तो उसे इस सच्चाई को स्विकार करना चाहिए कि उसने अपनी छमता का उतना ही इस्तेमाल किया जितना उसे प्राप्त हुआ तो असंतुष्टी किस बात आप निरास, हतास या परेशान मत होईए क्योंकि अगर आपने गोल सेट किया ही नहीं होता तो उतना भी नहीं मिलता जो प्राप्त हुआ है जो परिणाम आपको मिला उस पर संतुष्ट होना चाहिए मगर लक्ष का पिछा करना नहीं छोड़ना चाहिए इस बारे में आपकी क्या राय है अपना विचार कमेंट बाक्स में जरूर लिखें मुझे आपकी राय जानने में खुशी होगी और अगर आपका पहला विजिट हो चैनल पर तो यूजफुल बिजनस टिप्स की जानकारी के लिए mtech चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए जय हिन वन्दे मातरम